जिला कांग्रा में भी 3-4 माहा से कोरोना के चलते अधिकतर गतिविध्या बंद हो गई थी लेकिन अब अनलोक होने के बाद वहुत से विकासात्मक गतिविध्या चल पड़ी है इसी कड़ी में अनलोक वन में पहली बैठक खंड विकास अधिकारियों के साथ आयोजित की गई विविन्न विकास खंडों में चल रही विकासात्मक गतिविध्यों की इस बैठक में समीक्षा की गई उपायुक्त कांगला राकेश प्रजापती ने खंड विकास अधिकारियों की धरमशाला में आयोजित बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि बाहर से आये लोग जिनकी नौकरी छूट गई है उन्हें व्यक्तिगत कारे दिये जा रही है उपायुक्त ने कहा कि ऐसे लोगों के हाथ में पैसा कैसे आये इस पर ध्यान दिया जा रहा है उपायुक्त ने कहा कि जिला में एक लक्ष तै किया गया है कि आगामी पंदरा दिनों के भीतर पांच हजार ऐसे व्यक्तिगत कारे हों जो की पंचायत स्तर पर शुरू किये उन्होंने कहा कि इसके अलावा लगभग 25 करोड ऐसे कारे हों जो की मनरेगा समगर के तहत चलें। उपायुक ने कहा कि उनका प्रयास है कि जो भी लोग बाहरी राज्यों से नौकरी छूटने पर वापिस घरों को लोटे हैं उनके जॉब कार्ड बना कर उन्हें काम उपलब करवाया जा सके। मनरेगा समगर नाम से हमने एक स्कीम चला है यह मनरेगा के तह़ा है जो इंडिविज्विज्व व्क्स हम लोगों को दे रहे हैं। खास करके उन लोगों को जो लोग बाहर से आए हैं जिनका चॉब लास हुआ है। ऐसे लोगों को उनके हाथ में कैसे पैसा जाए। उनके वर्क्स कैसे हो उसके उपर फोकस किया गया और साथी साथ जो एक टार्गेट हमने दिया है कि आने वाले 15 दिनों के अंदर लगबग 5000 ऐसे वर्क्स हों जो इंडिविजुल वर्क्स हों जो हम पंचायत तस्तर पर शुरू कर सकें और लगबग 25 करोड के आसपास के ऐसे वर्क सिटी चैनल के लिए धरमशाला से निर्प जीत निपी की रिपोर्ट